हम लिखते क्यों हैं और साइंटिफिक राइटर्स क्यों कम्युनिकेट करना चाहते हैं जो वो एक्सपेरिमेंट कर रहे हैं, या as a scientist, researchers, bachelors के स्टूडेंट्स या मास्टर के स्टूडेंट्स आप थीसिस क्यों लिखते हैं या आप पेपर्स क्यों पब्लिश करते हैं? इन सब चीजों का जवाब इस एक लेक्चर में आपको मिलने वाला है। अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम है डॉक्टर मोहम्मद अम्मार तुफैल और आज scientific writing मेंटरशिप प्रोग्राम का डे फोर है। Let's jump into it. ये छह माह का प्रोग्राम है जिसका आज डे फोर है और इस डे फोर में जो हम चीज सीखने वाले हैं that is why do we write. और why do we write का क्वेश्चन जो है वो हमने अपने आप से पूछा और आज इसका आंसर देखेंगे। ऑब्वियसली पहली चीज जो हमने पिछले लेक्चर में भी देखी थी कि हम लिखते इस वजह से हैं ताकि हम अपने साइंटिफिक रिसर्च को कम्युनिकेट कर सकें आम पब्लिक के लिए। और यूजुअली जो भी साइंटिफिक रिसर्च का पैसा होता है पब्लिक यूनिवर्सिटीज या रिसर्च सेंटर के अंदर, वो टैक्स मनी होता है। तो जिसका टैक्स जिसने पे किया है वो स्टेक होल्डर होता है और उस तक इंफॉर्मेशन पहुंचाना हमारी जिम्मेदारी होती है। और जो डेवलप्ड कंट्रीज हैं उनमें ज्यादातर जो पैसा है वो रिसर्च के लिए टैक्स मनी से ही आता है। Even though most of the industries also write project to get that money from tax payers money, यानी कि गवर्नमेंट से या कमीशन से। सो ये पैसा जब आपके पास आ जाता है एज ए साइंटिस्ट, आप उस पर कोई एक्सपेरिमेंट करते हैं, क्योंकि हर एक्सपेरिमेंट के लिए, हर रिसर्च के लिए कुछ ना कुछ पैसे चाहिए होते हैं, तो आपने बाकायदा रिजल्ट्स वापस उन स्टेक होल्डर्स तक पहुंचाने होते हैं या आम पब्लिक तक पहुंचाने होते हैं। तो आसान अल्फाज में लिखने के लिए हम साइंटिफिक कम्युनिकेशन के डिफरेंट वेज इस्तेमाल करते हैं, लेकिन there are many other things why do we write, और इन सारी चीजों का आंसर अब देखते हैं। हम इस वजह से राइट करते हैं क्योंकि हम एक comprehensible story with clear message बता सकें, वरना साइंटिफिक डेटा इतना कॉम्प्लेक्स होता है कि अपने पब्लिक तक पहुंचाना बहुत मुश्किल हो जाता है उसे। इस वजह से हमें कंप्रीहेंसिबल स्टोरी, यानी कि जिसमें हर एक चीज इंक्लूड हो, वो बतानी होती है with a clear message. Clear message का मतलब ये है कि हमने लिख के बताना होता है कि इस रिसर्च से हमें क्या मिला, ब्रॉडर हमारा मैसेज क्या था। कंप्रीहेंसिबल, कंप्रीहेंसिबल स्टोरी का मतलब है कि हमने किस तरीके से उस मैसेज तक हम पहुंचे हैं, कौन से मेथड्स यूज किए हैं, and how you can actually get that message. अब इस मैसेज को पहुंचाने के लिए हमें तीन रूल्स को इस्तेमाल करना पड़ता है। पहला है सिंप्लिसिटी। सिंप्लिसिटी एक ऐसा रूल है, जब भी आप साइंटिफिक कम्युनिकेशन करते हैं तो सिंप्लिसिटी की वजह से आप हर उस बंदे तक पहुंच सकते हैं जो बहुत सिंपल इंग्लिश समझता है, और उस बंदे तक भी पहुंच सकते हैं जो बहुत कॉम्प्लेक्स इंग्लिश को समझते हैं। इसका मतलब ये हुआ कि सिंप्लिसिटी अगर आप रखते हैं तो आप हर किस्म की अवाम तक अपना मैसेज पहुंचा सकते हैं, वो स्पेसिफिक हो, वो कॉम्प्लेक्स समझने वाले हों या सिंपल समझने वाले हों। तो इसका मतलब है जितना सिंपल आप लिखेंगे उतना ज्यादा ब्रॉडर ऑडियंस आपकी होगी। अगर आप जितना कॉम्प्लेक्स लिखेंगे तो उतनी कम नीश ऑडियंस होगी जो एक्सपर्ट्स हैं उस फील्ड के। तो आपने हमेशा सिंप्लिसिटी को यूज करना है, यानी कि सिंपल लैंग्वेज को यूज करना है। ऑब्वियसली ये मैटर करता है कि आप कौन सा research paper लिख रहे हैं और किस ऑडियंस के लिए लिख रहे हैं, लेकिन यूजुअली आपका मैसेज सिंपल लिखा होना चाहिए, यानी कि सिंपली समझ आ जाना चाहिए।
फिर आपके पास दूसरी चीज होनी चाहिए क्लैरिटी। इतना भी सिंपल नहीं लिखना कि रूहों रूहों वाली बातें लगे। You have to write in a way कि वो मैसेज भी क्लियरली आपका कम्युनिकेट हो, यानी कि क्लियर तरीके से दूर से समझ आ जाए उन्हें। मिसाल के तौर पे जब भी आप कोई मैसेज लिखें, जब भी आप साइंटिफिक कम्युनिकेशन करें या अपने रिजल्ट्स को पब्लिश करना चाह रहे हो, तो आपने इस तरीके से अपने रिजल्ट्स लिखने हैं कि आम आवाम उसे क्लियरली समझ पाए। ये नहीं कि रूहों रूहों वाली बातें करने लग जाएं और बंदा बोर होकर जमाइयाँ लेके साइड पे हो जाए कि नहीं भाई इसको ना तो सुनना है ना हमने पढ़ना है इसको। So we need to write in a way कि हमारा मैसेज क्लियरली आगे डिसेमिनेट हो। क्लियर के बाद गुड कम्युनिकेशन, यानी कि आपने पेपर लिख दिया, पेपर आपने एक ऐसी ऑडियंस के लिए लिखा है जो स्पेसिफिक कम्युनिटी है, फिर आप उसको ब्रॉडर ऑडियंस पे लेके जाएं तो सिंपल कम्युनिटी में लेके जाएं, सिंप्लिसिटी और क्लैरिटी को यूज करते हुए। और अच्छी कम्युनिकेशन का मतलब ये है कि आप डिफरेंट मोड्स ऑफ कम्युनिकेशन भी यूज करें, यानी कि आप अपने पेपर को लिख भी रहे हैं और साथ में आप अपनी फिगर्स भी ऐड कर रहे हैं उसके अंदर, जिसको हम प्लॉट्स बोलते हैं। तो आपका डेटा जो है, जो बेसिकली एक एक्सेल शीट के अंदर होता है या किसी भी एक फॉर्मेट के अंदर होता है, आप उसको डिसेमिनेट करने के लिए फिगर्स का सहारा लेते हैं ताकि मैसेज और भी क्लियर हो, कम्युनिकेट ईजी हो जाए। इसके बाद आप अक्सर औकात साथ में एक ग्राफिकल एब्स्ट्रैक्ट भी बनाते हैं, यानी कि जो मैंने इस पेपर में लिखा है या जो मैंने इस थीसिस में लिखा है या जो मैंने इस रिपोर्ट में लिखा है या जो कुछ मैंने इस रिसर्च आउटपुट में लिखा है, you can see the whole thing in one figure, that is called graphical abstract. यानी कि ग्राफिकली आप प्रेजेंट कर रहे हैं पूरी एक पेपर का एब्स्ट्रैक्ट। ऑब्वियसली पेपर के अंदर भी एब्स्ट्रैक्ट होता है या आपके थीसिस के अंदर भी एब्स्ट्रैक्ट्स होते हैं, but you need to write in a way कि वो अच्छी कम्युनिकेशन के साथ आगे चले। अब इसका एक स्टेप अप क्या है कि लोग वीडियो एब्स्ट्रैक्ट भी पेश करते हैं जब भी कोई चीज़ पब्लिश करते हैं, और यूजुअली बहुत कम लोग करते हैं, लेकिन जितने करते हैं ना उनका पेपर और भी ज़्यादा ऑडियंस सुनती है। क्यों? क्योंकि अगर आपने जो लिखा है किसी के पास टाइम नहीं है उसको पढ़ने का, या देर आर फ्यू पीपल जो पढ़ ही नहीं सकते, तो वो सुन तो सकते हैं, और अगर आप उनको सुना रहे हैं तो आप उसको किसी एक जुबान के अंदर, फॉर एग्जांपल यूजुअली science की जो लैंग्वेज है वो इंग्लिश है, उसके अंदर आप वीडियो भी बनाते हैं। फिर इससे भी लेवल एक अप है कि उसी वीडियो को मल्टीपल लैंग्वेजेस के अंदर ट्रांसलेट भी करें। फिर उससे भी लेवल एक अप है कि आप डिफरेंट प्लेटफॉर्म्स पे जाके अपने पेपर की तशहीर करें। फॉर एग्जांपल आप उसका ट्वीट भी बनाएं एक्स के ऊपर या ट्विटर के ऊपर, जो फॉर्मली, अ, ट्विटर था, आप फेसबुक पे भी उसकी पोस्ट करें कि ये हमारा पेपर पब्लिश हुआ है और इसकी मेजर outcomes ये हैं, क्यूरोसिटी जनरेट करें। फिर उससे आगे एक और स्टेप भी आता है कि आप डिफरेंट किस्म के पॉडकास्ट करें और लोगों को जाके बताएं कि ये हमने काम किया है। फिर आप न्यूज़ एजेंसीज के साथ राब्ता करें। सो यूजुअली हम एज ए साइंटिस्ट ये सब काम नहीं करते। हम कहते हैं हमारे पेपर पब्लिश कर दिया, दैट्स इट, ਸਾਡਾ ਕੰਮ ਮੁੱਕ ਗਿਆ, ਅੱਗੇ यूनिवर्सिटी ਜਾਣੇ ਉਹਦਾ ਕੰਮ ਜਾਣੇ। नहीं, we need to be very clear about the message कि हमने एक कम्युनिकेशन मेथड को ही नहीं यूज़ करना, मल्टीपल कम्युनिकेशन मेथड को यूज़ करना है। और यूजुअली ज़्यादा से ज़्यादा साइंटिस्ट क्या करते हैं, पेपर पब्लिश कर दिया, फिर उसको किसी कॉन्फ्रेंस में प्रेजेंट कर देते हैं, दैट्स ऑल्सो फाइन, लेकिन पोस्टर के साथ प्रेजेंट कर दिया, that's also fine, but you should actually advertise that by yourself और आप लोगों को बताएं कि मैंने क्या काम किया है। और बिलीव मी, जर्नल्स या डिफरेंट किस्म की जो पब्लिकेशन हाउसेज हैं इस चीज़ को प्रमोट करते हैं, इवन दो जिस they send you multiple emails के डिसेमिनेट कैसे करनी है इन्फॉर्मेशन, राइट? सही हो गया। अब हमें पता है कि ये तीन मैसेज बहुत ज़रूरी हैं और कम्युनिकेट करना हमारे लिए और भी ज़्यादा ज़रूरी है। For example, what is the main message in this research, वो आपने बताना है। मेन मैसेज बड़ा क्लियरली लिखा होना चाहिए, मेरा ऑब्जेक्टिव क्या था, आउटकम क्या थी और हमने रिजल्ट्स हमारे मेजर क्या हैं। Why do I need to tell, हमें बताना क्यों ज़रूरी है? तो जब आप एक पेपर लिख रहे हैं तो आपने ये भी बताना है मेन मैसेज क्या है, फिर आपने ये भी बताना है कि मुझे बताने की ज़रूरत क्यों पड़ी है, ठीक है, यानी कि उसकी ज़रूरत क्रिएट करनी है। फिर how do I get the message across, मैं किस तरीके से ये मैसेज अवाम तक पहुंचा सकता हूँ। यूजुअली कम्युनिकेशन का रूल ये होता है कि आप किसी के सामने कोई बात करते हैं, आपके दिमाग में जो इन्फॉर्मेशन है उसे प्रोसेस करते हैं, बोलते हैं, वो एक बोलने वाले मीडियम से जाती है, दूसरा बंदा कानों से सुनता है, उसे परसीव कर लेता है। This is called communication. अगर एक बंदा सिर्फ बोल रहा है और कम्युनिकेशन में परसीवर नहीं है, इसका मतलब आपकी कम्युनिकेशन का मकसद पूरा नहीं हुआ। So you need to fulfil your objective, जिसमें आपका मेन मैसेज आपको पता होना चाहिए, क्यों आप बता रहे हैं वो आपको पता होना चाहिए, और एट द एंड आपको ये भी पता होना चाहिए कि मैंने किस मीडियम से बताना है। सो, हमारे पास मैसेज को कम्युनिकेट करने के मल्टीपल वेज होते हैं, जैसे मैंने पहले बताया, पेपर लिख के, प्रेजेंटेशन दे के, या आप पोस्टर बना के, या वैसे आप आवाम को ऑडियो मैसेजेस या डिफरेंट मैसेजेस करके इस पर काम कर सकते हैं। अब आपके पास कम्युनिकेशन आ गई। एक मैं छोटी सी एग्जाम्पल यहाँ पे देता हूँ कि कोई भी रिसर्चर मस्जिद में ऐलान थोड़ी ना करवाएगा कि रिसर्च ये मैंने कर लिया, ये मैंने लिख लिया और अब इसको सुन लें आप, ऐसा कभी नहीं होता। So you need to find a right way to communicate your message, ठीक है। वो राइट वेज कौन कौन से हैं, जैसे मैंने पहले आपको बताया, जितने भी वेज हैं कम्युनिकेशन के आप उसे यूज कर सकते हैं। फिर अगली चीज जो हमारे पास आती है दैट इज क्लैरिटी। क्लैरिटी क्यों जरूरी है? किसी भी एक पेपर को पब्लिश करने के लिए क्लियर होना बहुत जरूरी है। अगर आपका मैसेज क्लियर नहीं है, इसका मतलब आप क्लियर नहीं थे उस चीज को लेके। हम में से कितने लोग हैं जिन्होंने पेपर्स पब्लिश कर लिए हैं, थीसिस लिखनी है, प्रोजेक्ट रिपोर्ट बना ली, लेकिन उनको यही नहीं पता कि मैंने किया क्यों है, सवाए इसके कि नंबर लेने थे, सवाए इसके कि मैंने मार्क्स लेके पोजीशन लेनी थी, अपनी सी जी बी मेंटेन करनी थी, मेडल मेरा जा रहा था वो लेना था, या सवाए इसके कि डिग्री लेनी थी। इसके अलावा कोई मैसेज है आपका? नहीं। तो अगर आप क्लियरली पहले खुद से सोचें और उसको लिखें कि मेरी रिसर्च का मेन मकसद क्या है, why do I need to do these kind of experiments, why do I need to do this research, उसको फिर खुद के साथ कम्युनिकेट करें, write down on the papers and then go ahead. और आज की प्रैक्टिस इस वीडियो के एंड पे मैं आपको ये कहूंगा कि आप अपनी रिसर्च के मेन गोल्स लिख के रख लें। जो भी आपने काम करना है फ्यूचर के अंदर, मेन गोल्स लिख के रख लें। मेन गोल्स वो पांच भी हो सकते हैं, दस भी हो सकते हैं। तो आपसे मेरी रिक्वेस्ट है कि पांच से दस मेन गोल्स या एम्स अपनी रिसर्च के अपने पास लिख के रखें और साथ में ये भी लिखें कि आप किस तरीके से इसको कम्युनिकेट करना चाहेंगे साइंटिफिक कम्युनिटी के साथ। प्लीज जो इनरोल्ड स्टूडेंट्स हैं उनसे मेरी रिक्वेस्ट है कि please write down these into your notebooks and send me the screenshot. आपको पता है कहाँ पे भेजने हैं। और सेकेंडली जो इनरोल्ड नहीं है और लाइव हमारी इस कन्वर्सेशन को या इस लेक्चर को सुन रहे हैं उनसे रिक्वेस्ट है कि कमेंट सेक्शन के अंदर ज़रूर बताएं कि आप जो काम कर रहे हैं या रिसर्च कर रहे हैं या साइंटिफिक वे में कोई भी एक्सपेरिमेंटेशन कर रहे हैं या आप करने का प्लान कर रहे हैं, what are the main goals पाँच से दस आपके, और आप किस तरीके से लोगों को कम्युनिकेट करना चाहेंगे, आया कि लिख के कम्युनिकेट करना चाहेंगे, पोस्टर के साथ, प्रेजेंटेशन के साथ, whatever you want to do, please write down in the comment section. अगले लेक्चर में इंशाल्लाह हम इसमें और भी डीप डाइव करने वाले हैं और मैं आपको बताऊंगा how to write your main messages, your main goals and even your scientific research papers. अपना ख्याल रखें, दुआ में याद रखें। See you in the next one. Take care and अल्लाह हाफिज़।